नमस्कार, Hot Topic में आपका स्वागत है। मैं हूँ Akhilesh Sharma. पाँच राज्यों के विधानसभा चुनाव की घोषणा किसी भी वक्त हो सकती है। चुनाव की घोषणा के साथ ही आदर्श आचार संहिता लागू हो जाएगी, यानी उसके साथ ही ऐसी सरकारी घोषणाओं पर रोक लग जाएगी जिनसे मतदाताओं को लुभाया जा सके। यही कारण है कि इन चुनावी राज्यों में फिलहाल सरकारों की ओर से घोषणाओं की झड़ी लगी हुई है। पिछले कुछ घंटों में कई बड़ी घोषणाएँ हुई, जैसे मध्य प्रदेश में महिलाओं को सरकारी नौकरियों में 35 प्रतिशत आरक्षण देना हो या फिर राजस्थान में सरकारी बसों में महिलाओं को यात्रा करने पर किराए में 90 प्रतिशत की छूट।
बेटी तुम्हारी नृत्य नाटिका देखूँगा, चिंता मत करना।
इन चुनावी राज्यों की सरकारों ने ऐसे वादों को पूरा करने के लिए बेतहाशा कर्ज लिया है और शायद अगली सरकार पर कर्ज का बड़ा बोझ छोड़कर जाएँ।
अभी पंद्रह बीस मिनट में बोलूँगा। आज हमारे साथ कार्यक्रम में उपस्थित
आज सुप्रीम कोर्ट ने एक ऐसी ही याचिका पर केंद्र सरकार, चुनाव आयोग और मध्य प्रदेश और राजस्थान की सरकारों को नोटिस भी जारी किया है।
भाई मलय श्रीवास्तव जी, इस आजीविका मिशन की स्व सहायता समूह की बहनों की
चुनावों को ध्यान में रखकर रेवड़ियों की बरसात लगातार हो रही है, चाहे केंद्र सरकार हो या फिर राज्य सरकारें, एक के बाद एक कई लोकलुभावन फैसले और घोषणाएँ कर रही हैं।
अभी।
अगर केंद्र सरकार की बात करें तो उसने सिलेंडर सस्ता कर दिया है। ये जो उज्ज्वला योजना के तहत सिलेंडर है, इस पर सौ रुपए की और छूट दे दी है। कुछ दिनों पहले ही ये दो सौ रुपए सस्ता किया गया था, यानी अब तक तीन सौ रुपए सस्ता किया जा चुका है और अब ये छह सौ रुपए का पड़ेगा। मध्य प्रदेश की बात करें तो वहां पर बीजेपी सरकार ने पांच सौ रुपए में सिलेंडर देने की बात कही है, जबकि कांग्रेस ने कहा है कि अगर मध्य प्रदेश में उसकी सरकार बनती है तो वो पांच सौ रुपए में सिलेंडर देगी, ये वादा है मध्य प्रदेश में। राजस्थान की बात करें तो गहलोत सरकार वहां पर पांच सौ रुपए में सिलेंडर देने की बात कर रही है। तो ये बात तो हुई एलपीजी सिलेंडर की। कुछ और भी घोषणाएं केंद्र सरकार अपनी ओर से कर सकती है। बताया जा रहा है कि सपनों का घर पूरा करने के लिए गरीब और निम्न मध्य वर्ग को शहरों में घर खरीदने के लिए ब्याज में सब्सिडी दी जाएगी। ये साठ हजार करोड़ रुपए की योजना होगी, बड़ी रकम है जो कि मिल सकती है। साठ हजार करोड़ रुपए की योजना है और इसके तहत पचास लाख रुपए तक के लोन पर ब्याज में छूट दी जाएगी, यानी सरकार अपनी ओर से कुछ सब्सिडी देगी। ये तीन से छह प्रतिशत तक की छूट हो सकती है। ये बहुत जल्दी इसका ऐलान होने जा रहा है, ये हमें सूत्रों के हवाले से जानकारी मिली है। और ये प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी के तहत जो मौजूदा सब्सिडी योजना है उससे अलग होगी और बल्कि उसकी जगह भी ले लेगी। आपको बता दें कि पीएम मोदी ने इस साल स्वतंत्रता दिवस पर लाल किले से इस योजना की घोषणा की थी। और वहीं एक अंदाजा यह भी है कि केंद्र सरकार किसान सम्मान निधि की राशि में भी इजाफा कर सकती है। किसान सम्मान निधि अभी साढ़े आठ करोड़ से अधिक किसानों को हर चार महीने में दो हजार रुपये दिए जाते हैं, यानी साल भर में छह हजार रुपये सीधे किसानों के बैंक खातों में डाल दिए जाते हैं। इसे बढ़ाकर आठ हजार रुपये किया जा सकता है, यानी छह हजार से बढ़ाकर इसे आठ हजार भी किया जा सकता है। वैसे संभव ये है, सूत्र ये बता रहे हैं कि यह घोषणा शायद लोकसभा चुनाव से पहले हो, अभी फिलहाल विधानसभा चुनाव से पहले इसको ना किया जाए।
अगर राज्य सरकारों की बात करें तो रेवड़ियां बांटने में वो भी पीछे नहीं है। राजस्थान में रेवड़ियों की झड़ी लगी हुई है। हमने जिक्र किया पाँच सौ रुपये सिलेंडर का जो गहलोत सरकार ने ऐलान किया है, सौ यूनिट बिजली फ्री, गरीब परिवार को की जो बच्चे हैं उनको स्कूटी फ्री, हर परिवार को 25 लाख रुपए का हेल्थ इंश्योरेंस, ये भी राजस्थान सरकार की ओर से है। 40 लाख महिलाओं को स्मार्टफोन भी बांटे गए हैं, जिसको एक करोड़ भी किया जाएगा, ये भी घोषणा है। मध्य प्रदेश की बात करें तो वहां पर भी घोषणाओं की बरसात है। लाडली बहना योजना के तहत हर परिवार की एक महिला को एक हजार दो सौ पचास रुपये महीने, और इसको और बढ़ाने की बात भी थी, लेकिन अब तो आदर्श आचार संहिता लग जाएगी। पाँच सौ रुपये में गैस सिलेंडर देने की बात यह भी शिवराज सरकार ने कही है। मेधावी छात्रों को लैपटॉप ये दे रही है और अठहत्तर सौ छात्रों को छात्राओं को स्कूटी दी गई है। जो रोजगार सहायक है उनका वेतन दोगुना कर दिया गया है। इसी के साथ मध्य प्रदेश सरकार ने महिलाओं को सरकारी नौकरियों में 35% आरक्षण का ऐलान भी किया है।
मां, बहन और बेटी का सम्मान चाहिए, और इसलिए एक नहीं ऐसी मैंने तय किया, मत मुझे गर्व है कहते हुए पैंतीस परसेंट रिजर्वेशन मैंने सरकारी नौकरियों में भी बेटियों के लिए कर दिया कि जाओ बेटियों, तुम शासकीय नौकरियां भी करो। हमारी फिफ्टी परसेंट बहनें आजकल मेयर, सरपंच, पार्षद अलग अलग पदों पर है। ये सामाजिक क्रांति है।
लेकिन हो यह रहा है कि खजाना खोलकर रेवड़ियां बांटने से यह राज्य कर्ज के बोझ तले दब गए हैं। अगर मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश में यह कर्ज चार लाख करोड़ रुपए से भी अधिक हो गया है। अगर पिछले आठ दिनों की ही बात करें तो इस आठ दिन के भीतर मध्य प्रदेश सरकार ने चौथी बार कर्ज बाजार से उठाया है। राजस्थान की बात करें तो वहां पर कर्ज बढ़कर पांच लाख सैंतीस हजार करोड़ रुपए तक पहुंच चुका है। यह आरबीआई की रिपोर्ट के हवाले से हम आपको जानकारी दे रहे हैं। इस तिमाही में ही बारह हजार करोड़ रुपए से अधिक का कर्ज ये राजस्थान सरकार ने लिया है। पंजाब के बाद कर्ज में डूबा हुआ देश का दूसरा सबसे बड़ा राज्य अगर कोई है तो वो राजस्थान है। और चुनावी रेवड़ियों को लेकर आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका भी दायर की गई है। इस पर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने क्या कहा है वो सुन लेते हैं।
सुप्रीम कोर्ट ने जवाब मांगा है राजस्थान सरकार से और मध्य प्रदेश सरकार से कि चुनाव से पहले ही आप ये स्कीम फ्री की क्यों दे रहे हैं?
चुनाव पहले कहाँ दे रहे हम तो पाँच साल से लगातार दे रहे हैं। और सुप्रीम कोर्ट ने किस संदर्भ में कहा है उसको मुझे जानकारी नहीं है, पहले मैं जानकारी प्राप्त करता हूँ, फिर बताऊंगा मैं कि मैं क्या जवाब देना मुझे। सुप्रीम कोर्ट तो हमारे लिए जुडिशरी को हम सम्मान देते हैं, सर्वोच्च सम्मान देते हैं, सम्मान करते हैं। उन्होंने कोई पीएल फाइल किया किसी ने क्या एक सुओ मोटो दिया है, मुझे नहीं मालूम। पहले मालूम करूँ फिर बताऊँ।